भाइयों और बहनों, महिलाओं के चेहरे पर तिल महज सौंदर्य का प्रतीक ही नहीं होते, बल्कि ये भविष्य में होने वाली घटनाओं का भी बहुत अच्छा संकेत देते हैं। हमारे शरीर पर जन्मजात के कुछ निशान जरूर होते हैं जिन्हें हम तिल कहते हैं। शरीर के अलग अलग अंगों पर तिल की स्थिति, उनके आकार और रंग के हिसाब से भविष्य का अनुमान भी लगाया जा सकता है। समुद्र शास्त्र में ऐसा बताया गया है कि ये तिल बहुत ही विशेष होते हैं। ऐसे में आज हम बात करने जा रहे हैं कि महिलाओं के होठों पर तिल का मतलब क्या होता है। देखिए भाइयों और बहनों, तिल खोलता है आपकी लाइफ के राज। बेहद खास होते हैं तिल का मतलब। जिन लोगों के या जिन महिलाओं के होठ के ऊपर बाईं ओर की ओर तिल होता है, वे अपनी संतान से बहुत प्रेम करने वाले होते हैं। इनकी उदारता के कारण घर परिवार में सुख और समृद्धि का वातावरण रहता है। ये बहुत ही भरोसे के लायक होते हैं। अगर आपके होठ पर तिल है तो समझ लीजिए आपके अंदर काम भावना का समुद्र है। ऊपर के होठ पर कामदेव का वास माना जाता है। इस स्थान पर तिल का होना कामुकता की पहचान भी माना जाता है। यदि स्त्री और पुरुष दोनों के होठों पर दाएं तिल का निशान है तो उनका उनके जीवन साथी के साथ बहुत ही प्रेमपूर्ण रिश्ता रहता है। इसके भी उनके बीच बेहद अच्छे संबंध होते हैं। यदि विपरीत होठ के बाईं ओर तिल का निशान होने पर जीवन साथी से कभी कभार अनमेल की स्थिति या टकराव की स्थिति हो सकती है। वहीं जिन लोगों के निचले होठ पर तिल होता है वे खाने पीने के शौकीन बताए जाते हैं। साथ ही ऐसे व्यक्ति अपने क्षेत्र में बहुत सफलता पाते हैं। जिस स्त्री के ऊपर के होठ पर तिल होता है उसका जीवन बड़ा ही आनंदमय होता है। वह स्वभाव से बहुत ही नरम दिल होती है। साथ ही अगर तिल निचले होठ पर है तो ये बताता है कि स्त्री महंगी वस्तुएं और आरामदायक जीवन जीने की चाह रखने वाली होती है। यहीं पुरुष के बारे में बताया गया है कि पुरुष के ऊपरी होठ पर तिल होता है तो व्यक्ति बड़ा दिलचस्प किस्म का होता है। अगर तिल निचले होठ पर है तो वह बताता है कि उस पुरुष का जीवन बेहद ही आरामदायक निकलता है। होठ के नीचे तिल है तो गरीबी का संकेत भी देता है। जिन लोगों के होठ के ऊपर बाईं ओर तिल हो तो अपनी संतान से बहुत प्रेम करते हैं। ये मैंने आपके ऊपर भी आपको इसी वीडियो में बताया था और अभी भी बता रहा हूँ कि उनकी उदारता के कारण घर परिवार में बहुत ही समृद्धि का वातावरण रहता है और दिल के अमीर होते हैं।
इस तरह के तिल वाले। जी हाँ, जानते हैं कौन से लोग दिल के अमीर होते हैं? होठ पर तिल वाले व्यक्ति दिल के अमीर होते हैं। होठों के आसपास या सीधे होठ के ऊपर जिनका तिल होता है वे हर किसी से बहुत ही प्रेम से बात करते हैं और उनके दिल में हर किसी के लिए प्रेम का समुद्र लहराता रहता है। इसी के साथ ही जिनके होठ के बाएं तरफ तिल होता है उन लोगों का बच्चों से बहुत प्यार होता है। अगर किसी के होठ के नीचे तिल है तो उस व्यक्ति को हर किसी को देखकर असुरक्षित सा अनुभव होने लगता है। जी हाँ दोस्तों, ये थी जानकारी आज की महिलाओं और पुरुषों के तिल के बारे में या होठ के ऊपर तिल का मतलब क्या होता है इस बारे में। ये सारी जानकारियाँ आपको समुद्र शास्त्र के अनुसार दी जा रही हैं, हम इसकी पुष्टि नहीं करते हैं। इनमें सत्यता कितनी है ये आप अपने विवेक से समझिएगा। अगली बात मैं कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो बेल आइकॉन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है। इसके साथ ही मैं कहना चाहूँगा, यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो सारे दोस्तों में, रिश्तेदारों में, परिवार में इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि ऐसी बातें जानने के लिए आप अच्छा पैसा खर्च करके भी आपको समुचित जानकारी नहीं मिल पाती है। तो क्यों नहीं घर बैठे आप ये जानकारियाँ मुफ्त में पाएँ, इसलिए वीडियो को एक दूसरे में शेयर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा और अपने से भी ज़्यादा अपने माँ बाप और दादाजी दादी जी का विशेष ख्याल रखिएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मगर अलमस्त कभी मत रहिए। नमस्कार।